आप बोलेंगे ये सारी बाते हैं जिनों ने खुद अपना समीकरण जातियता के अधार पर सांप्रदाइकता के अधार पर बनाया हुआ जब ये लोग MY समीकरण की बात करते हैं तो किस चीज की बात करते हैं बिहार में जात्यता को बढ़ावाा देने की ना साम प्रदायक्ता को बढ़ावा । मैं भीMY की बात करता हूं , , , , महिला हैं और यूआ जाद्पा धरम मदेख़कर जाती की नहीं जमात की बादप ये बहारी है तो ये यहां का नहीं है ये वहां का नहीं है आप जब एक बिहारी को बिहारी ही नहीं समझते हैं और आप उस तक पर ये बोल देते हैं कि ये तो दूसरे चेतर का है इस चेतर का नहीं है तो अब इससे जादा बाटने की राजनेती और कौन करेगा कॉंगरस से पच्पंच साल आपको मिले अगर पच्पंच साल केंद्र में आपने किया होता 15 साल में अगर बिहार को आपने विकास की रहा पर आगे लेकर गए होते तो आज ये सवाल दूसरे से नहीं पूछने पड़ते हैं आज आप अपनी काम्याबियों के अधार पर आप चुनाओं और यहीं मोधी की गैरेंटी है जो की प्रो कंबेंसी हर बार चुनाओं में क्रियेट करती है 14 से बड़ी जीत 19 में 19 से बड़ी जीत 24 में होने जाए जो लोग इस तरीके की बाते उठाते हैं न ये इसको तुष्टी करन की राजजीती बोलते हैं क्या आपके पास आज उठाने के लिए जब मेरे प्रधान मंत्री आ रहे हैं क्या आपके पास कोई और बहतर विश्य नहीं है आप खुद क्या कर रहे हैं इन बातों को उठा कर और आप बोलेंगे ये सारी बाते जिनों ने खुद अपना समीकरन जातिता के अधार पर सांप्रदाइकता के अधार पर बनाया हुआ जब ये लोग एमवाई समीकरन की बात करते हैं तो किस चीज़ की बात करते हैं बिहार में जातिता को बढ़ावा देने की ना सांप्रदाइकता को बढ़ावा देने की भाई मैं भी एमवाई की बात करता हूँ पर मेरे एमवाई में महिला है और युवा है जात्पा धरम मदब से उठकर जाती की नहीं जमात की बात हर जमात की हर जाती हर धर्म की महिला है जाती हर धर्म के युवा की हम लोग बात करते हैं पर ये लोग जब बात करते हैं ये लोग सिर्फ तुष्टी करण की राजनिती को साधने का सिर्फ धर्म के अधार पर बिहा भाई ये बहारी है तो ये यहां का नहीं है ये वहां का नहीं है आप जब एक बिहारी को बिहारी ही नहीं समझते हैं और आप उस तक पे ये बोल देते हैं कि ये तो दूसरे छेतर का है इस छेतर का नहीं है तो अब इससे जादा बाटने की राजनेती और कौन करेगा हकीकत ह पूरे चुनाओं में विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है हम लोगों को विकास के नाम पर ये लोग घेर नहीं सकते जैसे विकास के नाम पर घेरेंगे सीधा सामने से सवाल आएंगे हम जिस मंच पर जाते हैं हर मंच से हम पूछते हैं कि विकास की योजनाओं का किन किन को लाब मिला प्रधान मंतरी गरीब कल्यान की योजनाओं का किन किन को लाब मिला आप जाकर पूछे किसी से कितने लोग को यहां पे आज की भी तारीक में पांच-माच किलो राशन मिल रहा है एक एक हाथ उठेगा पूछे उन लोगों से क यही मोधी की गैरेंटी है जो की प्रो कंबेंसी हर बार चुनाओं में क्रियेट करती है 14 से बड़ी जीत 19 में 19 से बड़ी जीत 24 में होने जागा समय पर उसका भी निर्मान कारे पूरा हो जाएगा पर जिनको आज इतनी चिंता है अपने जमाने में क्या किया अस्पतालों को लेकर भाई आप स्वास मंत्री भी रहे थे न आप जाकर एमसो भाईया केंद सरकार के अंतर गट है हम लोग बनाएंगे भी चलाएंगे भी दिल्ली से लेकर पटना तक है सारे इमसो चारूरू रूप से चल रहे हैं आप जब बिहार सरकार में आप मंत्री रहे थे आप बताईए ना भया आपी के पार्टी के पास विभाग थे आप लोगों ने क्या किया बिहार के अस्पतालों की हालत किसी से छुपी है क्या आपकी राज्य में सरकार भी थी आपी के परिवार के दो-दो मुख्य मंत्री रह ऐसे में बिहार की स्वास सेवाई क्यों नहीं बहतर हो पाई दूसरों पर उंगली अठाना बड़ा असान होता है पर अगर आज आप लोगों ने काम की होते और मैं दोनों से पूछ रहा हूँ, कॉंग्रेस से भी 55 साल आपको मिले अगर 55 साल केंदर में आपने किया होता 15 साल में अगर बिहार को आपने विकास की रहा पर आगे लेकर गए होते तो आज ये सवाल दूसरे से नहीं पूछने पड़ते आज आप अपनी काम्याबियों के अधार पर आप चुनाओ लगए